दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम है डॉक्टर के के पांडे और आपका इस चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज हम बात करेंगे होम्योपैथिक मेडिसिन phosphorus के बारे में। Phosphorus का ये सेकेंड पार्ट है दोस्तों। अगर आपने इसका पहला पार्ट नहीं देखा है तो चैनल पे जा करके उसको देख लें ताकि आगे वीडियो में बताने वाली सारी बातें आपको समझ में आए। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं।
हेल्थ केयर के ऑथेंटिक जानकारी के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी दबाएं ताकि नया अपडेट आपको मिलता रहे।
दोस्तों phosphorus का एक बड़ा एक्शन होता है बालों पे। अगर आप बालों में देखें तो बालों में ऐसे पेशेंट को रूसी बहुत ज़्यादा बनती है, बहुत ज़्यादा रूसी गिरती है। इसको आप कंपेयर कर सकते हैं लाइकोपोडियम के साथ में। इसके साथ साथ में दोस्तों आप देखेंगे कि सिर में अगर ऐसे बाल झड़ रहा हो, जैसे गुच्छों में हो, बहुत ज़्यादा मात्रा में गिर रहा हो, कई पेशेंट आके बोलते हैं डॉक्टर साहब गुच्छों में बाल झड़ रहे हैं, तो वहाँ पे phosphorus का बहुत अच्छा रोल होता है दोस्तों। इसके अलावा कुछ ऐसी कंडीशन जिसको बोलते हैं एलोपेशिया एरियाटा, मतलब किसी पर्टिकुलर जगह से अगर बाल हट जाए, वहाँ से बाल गायब होना शुरू हो जाए किसी एक जगह से, तो ये बेसिकली फंगल इन्फेक्शन की वजह से होता है, तो वहाँ पे phosphorus का बहुत अच्छा रोल होता है दोस्तों। दोस्तों phosphorus का बहुत अच्छा रोल होता है आँखों के ऊपर। अगर आप आँखों में देखें कि आंखें ऐसी महसूस होती है जैसे हॉलो हो, अंदर से खोखली हो गई हो, इस तरीके की महसूस हो। आँखों में आप देखें कि पफी स्वेलिंग हो जाए, आँख की ऊपरी और नीचे पलकों पे अगर स्वेलिंग हो और सूजी हुई हो, एडिमेटस स्वेलिंग हो, मतलब दबाने से गड्ढे जैसे पड़ जाते हो, इस तरीके की स्वेलिंग हो, तो दोस्तों ऐसी कंडीशन में phosphorus बहुत अच्छा काम करती है। यहाँ पे इसको हम कंपेयर कर सकते हैं काली कार्ब और एपिस्मेल के साथ में कि अगर ऊपर की पलक आईलिड से अगर ऊपर वाली सूजी हो तो वहाँ पे काली कार्ब बहुत अच्छा काम करती है, और अगर नीचे की पलक सूजी हुई हो तो वहाँ पे एपिस्मेल बहुत अच्छा काम करती है दोस्तों। आंखों का एक बड़ा इंपॉर्टेंट सिम्टम होता है कि अगर आंख की जो नीचे ब्लू रिंग्स अराउंड आइज, अगर नीले रंग की आभा लिए हुए अगर आंखों के नीचे घेरा महसूस हो तो वहाँ पे phosphorus बहुत अच्छा काम करती है दोस्तों। Phosphorus का एक रोल होता है मोतियाबिंद के रूप में। मोतियाबिंद में जहाँ पे जैसे लगता है कोई चीज़ आगे आंखों के आगे कुछ उड़ती सी दिखाई देती है, फ्लिकरिंग बिफोर आइज, कभी कभी ऐसा महसूस होता है जैसे बादल सा छाया हुआ है आंखों के ऊपर। और दोस्तों इन सारे सिम्टम पे बहुत अच्छा वर्क होता है phosphorus का। Phosphorus के कुछ आपको ऐसे सिम्टम्स बता रहा हूँ मैं जो कि बड़ा डिफरेंट टाइप का है दोस्तों। जैसे कि देखेंगे कि कोई भी रोशनी आती है या कोई बत्ती जलती है तो उसके किनारे किनारे एक हरी आभा सी महसूस हो तो वहाँ पे phosphorus बहुत अच्छा काम करती है। इसको हम कंपेयर कर सकते हैं ऑस्मियम के साथ में दोस्तों।
पढ़ते वक्त पेशेंट को अगर जो अक्षर होते हैं वो अगर रेड कलर के दिखाई दे, रेड कलर के महसूस हों, तो वहाँ पे phosphorus बहुत अच्छा काम करती है दोस्तों। आँख की कुछ बीमारियों में आपने देखा होगा कि पेशेंट को धुंधला दिखाई देता है, सामने पर्दा जैसा या कोई चीज़ ऐसा महसूस होता है जैसे बादल का घेरा या इस टाइप का महसूस होता है। और कभी कभी आपने किसी पेशेंट को देखा होगा कि पेशेंट को अगर आँख के ऊपर हाथ ऐसे रख के अगर देखता है तो उसको आगे की चीज़ें साफ दिखाई देती है दोस्तों। तो ये एक बड़ा इंपॉर्टेंट सिम्टम है phosphorus का। अगर ऐसा कोई पेशेंट आपको दिखता है तो वहाँ पे आप phosphorus यूज़ करते हैं, बहुत बढ़िया काम करते हैं दोस्तों। Phosphorus के पेशेंट को अगर आप देखें तो phosphorus का पेशेंट हमेशा ठंडी चीज़ चाहता है दोस्तों। ठंडी चीज़, ठंडा खाना, ठंडा पीना पेशेंट को अच्छा लगता है। इवन आइसक्रीम खाने से अगर पेट में दर्द होता है तो उससे आराम मिल जाता है दोस्तों। तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट चीज़ है phosphorus के पेशेंट का। phosphorus के पेशेंट को आप कभी देखिए तो उसको जूस जो चाहिए होता है, रिफ्रेशिंग जूस ठंडा हो तो बहुत बढ़िया रहता है उसके लिए। तो phosphorus का जो पेशेंट होता है वो ठंडा पानी पीना तो चाहता है, लेकिन ठंडा पानी जैसे पेट में जाता है और वो गर्म हो जाता है तो गर्म होते ही वो पेशेंट उसको थ्रो आउट कर देता है, उसको बाहर कर देता है, उल्टी हो जाती है दोस्तों। तो ये एक बड़ा इंपॉर्टेंट सिम्टम है कि कोई भी पेशेंट अगर ठंडा पानी पीता है, ठंडा पानी मांगता है, पीता है, अच्छा लगता है, लेकिन जैसे ही पेट में जाता है पानी और वो गर्म होता है तुरंत उल्टी हो जाती हो, बाहर आ जाता हो पानी, तो वहाँ पे phosphorus बहुत अच्छा काम करती है दोस्तों। कभी कभी आपने कुछ ऐसे पेशेंट को देखा होगा कि जब वो खाना खाते हैं, खाना पेट में जाने के बाद में कभी कभी पूरा का पूरा जो खाना होता है वो बाहर आ जाता है, मुंह में भर जाता है। तो जो भी खाना खाया पेशेंट है और वो खाना वापस अगर मुंह के अंदर वापस आ जाए तो वहाँ पे दोस्तों phosphorus बहुत अच्छा काम करती है। और इसमें आप कंपेयर भी कर सकते हैं एल्यूमिना के साथ में दोस्तों। खाना खाने के तुरंत बाद फिर से भूख लगना, खाना खाने के बाद खट्टी डकारें आना या खट्टा स्वाद आना, ये सारे सिम्टम्स phosphorus को इंडिकेट करते हैं दोस्तों। गर्म पानी में हाथ डालने पर मिचली महसूस होना, पानी में हाथ डालने पर छींक होना या सर्दी हो जाना, कोल्ड कोराइजा हो जाना, तो ये सारे सिम्टम दोस्तों इंडिकेट करते हैं phosphorus की तरफ। और ऐसी कंडीशन में लैक डेफ्लोरेटम का भी यूज़ किया जा सकता है दोस्तों। उसमें भी इस तरह के सिम्टम्स पाए जाते हैं कि पेशेंट को अगर पानी में हाथ डाले तो उसको सर्दी हो जाए, छींक आने लगे, तो यहाँ पे लैक डेफ्लोरेटम और phosphorus दोनों काम करती है दोस्तों। कपड़े धोने के बाद अगर दांतों में दर्द हो तो वहाँ पे phosphorus बहुत अच्छा काम करती है। दांत निकलवाने के बाद अगर दांतों से ब्लीडिंग हो लगातार तो वहाँ पे phosphorus को यूज़ करने पर ब्लीडिंग बंद हो जाती है दोस्तों। phosphorus के पेशेंट का एक बड़ा डिफरेंट सिम्टम होता है कि पेशेंट को सुनाई कम देता है और स्पेशली मनुष्य की आवाज़, आदमी औरत की आवाज़ कम सुनाई देती है।
तो वहाँ पे दोस्तों phosphorus बहुत अच्छा काम करती है। Phosphorus के पेशेंट के एक और सिम्टम होता है कि phosphorus के पेशेंट को प्रतिध्वनि सुनाई देती है, मतलब कोई इंसान कोई चीज़ कहता है तो उसको इको उसको सुनाई देती है। यहाँ पे इसको हम कंपेयर कर सकते हैं कास्टिकम के साथ में दोस्तों। दोस्तों एलिनेजाई की बहुत अच्छी मेडिसिन है phosphorus. नाक की जो पलकें होती हैं इसमें अगर फुदकन सी महसूस हो, जो कि लाइकोपोडियम में भी ये सिम्टम पाया जाता है, तो वहाँ पे एलिनेजाई के लिए बहुत अच्छी दवा है phosphorus भी दोस्तों। कभी कभी ऐसा सिम्टम पाया जाता है पेशेंट में कि कोई लेडीज़ है जिसको एमसी रुकने के बाद नाक से खून आना शुरू हो जाए दोस्तों। एमसी आ रही थी, एमसी बंद हो गई, उसकी जगह पे नाक से ब्लड आना शुरू हो जाए, एमसी ना आए उस दौरान, तो वहाँ पे phosphorus बहुत अच्छा काम करती है दोस्तों। दोस्तों खाना खाने के बाद अगर नींद सा आए, जिसको अंघाई बोलते हैं कि नींदापन सा महसूस हो, नींद नींद सा महसूस हो, तो उस कंडीशन में दोस्तों phosphorus बहुत अच्छा काम करती है। इसके अलावा दोस्तों कभी भी आप ऐसा महसूस करिए कि अगर हम खाना खाते हैं, खाना खाने के बाद कोई चीज़ ऊपर की तरफ, जो खाया हुआ है वो ऊपर की तरफ आना महसूस हो, गले में दबाव से महसूस हो कि वो चीज़ ऊपर आना चाहती हो, तो ऐसे सिम्टम पे दोस्तों phosphorus बहुत अच्छा काम करती है। नाक का एक बड़ा खास सिम्टम होता है phosphorus का कि कभी कभी पेशेंट को कोई काल्पनिक दुर्गंध सी महसूस होती है दोस्तों। उसको महसूस नहीं होता है कि कहाँ से आ रही है, लेकिन काल्पनिक दुर्गंध महसूस होती है। तो ये सिम्टम पे इसको कंपेयर कर सकते हैं आरएम मेट के साथ में दोस्तों। कभी कभी पुराने सर्दी जुकाम नज़ला के साथ साथ में देखेंगे कि हल्का हल्का नाक से ब्लड भी आता है, तो वैसे कंडीशन में phosphorus का अच्छा रोल होता है। इवन जब भी पेशेंट नाक साफ करता है तो उसके रुमाल में हल्का सा ब्लड लगा रहता है। ऐसे कंडीशन में दोस्तों phosphorus अगर आप देते हैं तो वह कंडीशन को सही कर देती है, बीमारी को दूर कर देती है दोस्तों। दोस्तों नेज़ल पॉलिप की एक बहुत अच्छी मेडिसिन है phosphorus. नेज़ल पॉलिप अगर ब्लीडिंग वाला हो, जिससे ब्लड आता हो, तो वहाँ पे बहुत अच्छा रोल होता है phosphorus का दोस्तों। इसको हम कंपेयर कर सकते हैं कैलिकेरिया कार्ब और सैंगुइनेरिया के साथ में दोस्तों। phosphorus एक बहुत अच्छी मेडिसिन है कॉन्स्टिपेशन के लिए दोस्तों। इसके कॉन्स्टिपेशन की जो खास बात होती है कि पेशेंट का जो स्टूल होता है वह सिलेंड्रिकल होता है, ठीक है, सकरा लंबा होता है, हार्ड होता है, टफ होता है, पास करने में स्टूल को बहुत परेशानी होती है। तो दोस्तों ऐसी कंडीशन में phosphorus बहुत अच्छा ये रोल करती है ऐसे स्टूल के लिए, और इसको कंपेयर हम कर सकते हैं स्टेफिसेग्रिया के साथ में दोस्तों। ड्राई होने के कारण स्टूल को पास करना बड़ा मुश्किल होता है दोस्तों, बहुत ही कठिनाई के साथ में, बहुत ही मुश्किल के साथ में स्टूल पास होता है। पेशेंट को अधिक जोर लगाना पड़ता है स्टूल पास करने में, कठिनाई के साथ पास होता है। इसको हम कंपेयर कर सकते हैं कास्टिकम के साथ में दोस्तों। डॉक्टर हैनीमैन कहते हैं कि कोई भी बीमारी अगर पुरानी हो और उसमें स्पेशली Diarrhoea का सिम्टम्स अगर पाया जाए, लूज मोशन का सिम्टम पाया जाए, तो वहाँ पे phosphorus बहुत अच्छा काम करती है दोस्तों। phosphorus के बारे में आपको बता दें कि phosphorus केवल हेमरेजिक डायथेसिस की मेडिसिन नहीं दोस्तों, Phosphorus की जो डायथेसिस होती है वह ट्यूबरकुलर डायथेसिस भी होती है। मतलब वो पेशेंट जिनको ट्यूबरकुलोसिस होने की संभावना पूरी पूरी होती है, अगर उनको सही समय पे Phosphorus दे दिया जाए तो उनकी ट्यूबरकुलोसिस सही हो सकती है दोस्तों। तो इसका भी हमेशा ध्यान रखना आपने। मैं बात कर रहा था Diarrhoea के बारे में दोस्तों। Diarrhoea में इसका एक बड़ा खास सिम्टम होता है कि पेशेंट कुछ भी खाता है, जैसे वो पेट में जाता है लूज मोशन स्टार्ट हो जाता है दोस्तों। तो ये इसका बड़ा खास सिम्टम है कि पेशेंट कुछ भी खाता है Phosphorus का पेशेंट, तो उसको स्टूल तुरंत पास होना ही होना है। तो वैसे कंडीशन में Phosphorus बहुत अच्छा काम करती है दोस्तों। Phosphorus के स्टूल की बड़ी खास बात होती है कि स्टूल जो होता है, जैसा कि मैंने आपको बताया कि जैसे ही मलात्र में या आपके रेक्टम में कोई भी चीज़ जाती है तो Diarrhoea तुरंत हो जाता है। तो उसके साथ साथ में जो इसका स्टूल पास होता है वह ऐसा महसूस होता है जैसे कोई नल खोल दिया गया हो, उसमें से पानी झरझर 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 बहता जा रहा हो लगातार। तो उस तरीके का दोस्तों स्टूल पास होता है Phosphorus का। Phosphorus का जो स्टूल होता है वो इस तरह से बहता है जैसे बम्बे से पानी खोल दिया गया हो और बह रहा हो, साथ में साबूदाने के कण जैसे स्टूल के पार्टिकल्स उसमें मिले होते हैं दोस्तों। तो वहाँ पे Phosphorus का बहुत अच्छा रोल होता है। ऐसी कंडीशन को Phosphorus सही कर देता है। कभी कभी पेशेंट को ऐसा फील होता है कि जैसे मल द्वार को खुला ही छोड़ दिया गया हो, इस तरीके का पतला स्टूल पास होना शुरू हो जाता है दोस्तों। तो यहाँ पे इसको हम कंपेयर कर सकते हैं एपिस मेल के साथ में दोस्तों। मैं आपको बताऊँ कि अभी कुछ दिन पहले ही एक पेशेंट को मैंने देखा है जिसको सेम कंडीशन थी कि उनको स्टूल पास होता था बिल्कुल पानी जैसा, बिल्कुल पानी के कलर का और ज़्यादा मात्रा में लगातार निकलने वाला, और phosphorus 30 से वो चीज़ें सही हुई दोस्तों। तो उससे एक अच्छा रिस्पॉन्स आया हुआ है। तो ऐसी कंडीशन में Phosphorus बहुत अच्छा रोल प्ले करती है। Phosphorus के स्टूल की एक और ख़ास बात होती है दोस्तों कि Phosphorus के स्टूल के साथ साथ में नीचे गैस बहुत ज़्यादा पास होती है, उसमें दुर्गंध बहुत ज़्यादा होती है, कभी कभी सफ़ेद रंग का स्टूल पास होता है। तो कई तरीके का स्टूल Phosphorus में आपको देखने को मिलेगा दोस्तों। Phosphorus के स्टूल के बाद लूज मोशन, जैसे कि मैंने आपको बताया कि नल खोल दिया गया हो इस तरह का, उसके बाद बहुत ज़्यादा वीकनेस हो, तो वैसी कंडीशन में भी दोस्तों बहुत अच्छा काम करती है Phosphorus. तो कॉलरा के टाइम में अगर Diarrhoea हो और वो इनवॉलंट्री हो, अपने आप होने वाला हो, तो वहाँ पे Phosphorus बहुत अच्छा काम करती है दोस्तों। और ऐसी कंडीशन में अगर ख़ास तौर से जो अगर ओल्ड पीपल हों, बूढ़े लोग हों, उनको अगर सुबह के समय मॉर्निंग Diarrhoea हो तो वहाँ पे Phosphorus का बहुत अच्छा रोल होता है। कॉलरा होने के पहले अगर इनवॉलंट्री Diarrhoea हो तो वहाँ पे फास्फोरिक एसिड बहुत अच्छा काम करती है दोस्तों। ब्लीडिंग पाइल्स या स्टूल पास करने के दौरान अगर ब्लीडिंग हो तो दोस्तों इन सारी कंडीशन में Phosphorus का बहुत अच्छा रोल होता है। तो दोस्तों आज हमने बात किया Phosphorus के सेकेंड पार्ट के बारे में। मैं उम्मीद करता हूँ दोस्तों कि आज की जानकारी आप लोगों को अच्छी लगी होगी। दोस्तों जानकारी अच्छी लगी हो तो इसको लाइक करिएगा, शेयर करिएगा अपने ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों में, ताकि वो लोग भी इससे फ़ायदा ले सकें। चैनल पर नए हैं दोस्तों तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा और नोटिफिकेशन बिल्कुल दबाइएगा ताकि भविष्य में आने वाली हर वीडियो की जानकारी आप लोगों को मिलती रहे। अपना ख्याल रखें दोस्त, फिर मिलते हैं इसके अगले पार्ट में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।